हले दोस्तों आप सभी का स्वागत है मारी यूटूब चैनल बीट आपर महें सो फ्रेंड बीड प्रवेस परिच्छा 2024 को लेकर बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है जितने भी चातर एक वर्सी बीड का इंतियार करें तो दोस्तों फाइनली 2024 में एक वर्सी बीड पाट करम लागू हो गया है पूरी वीडियो आपको प्रवेस परिक्रिया कह रहने वाली है आवेदन कब से होगा कौन-कौन इसके लिए आवेदन कर सकता है क्या बीए वाले भी आवेदन कर सकते हैं या फिर सिर्फ मे वाले कर सकते हैं तो चैनल को सबस्काइब जरू करना क्योंकि हमारे चैनल पर सारी अपडेट आपको दी जाती है और इसके साथ तैयारी भी कराई आती है बीर एंटरस निग्जाम के लिए ठीक है तो सबी लोग चैनल को सबस्काइब कर लो और भाईया दो हजार चोबीस में बीयड में एडमिसन लेना चाहते हो चाहे एक वर्सी ये बीयड में चाहे दो वर्सी पाठकरम में आपको एंट्रेस इंग्जाम देना पड़ेगा और एंट्रेस इंग्जाम के लिए ज्यादा टाइम आपके बचा नहीं है सिर्फ दो महीने आपके बचे हुए हैं दोस्तों तो एंट्रेस इंग्जाम में अगर आप एक सीट रिजर्व करना चाहते हो तो आपको मेहनत करना पड़ेगा अच्छे मार्क्स लाना पड़ेगा अगर आप अच्छे नंबर लेकर आएं तो आपको सरकारी सीट मिल जाएगी इसमें बहुत पैसा कम लगता है और अगर प्राइविट सीट मिलेगी आपको तो ज्यादा पैसा लगता है तो सरकारी सीट के लिए अगर चाहा रखते हो कम पैसे में b8 करना चाहते हो तो आपल इच्छा की तैयारी करने जो आप अगर उसका 5-10 साल का पेपर देख लेते हो तो 50% तैयारी आपकी हो जाएगी और 28 प्रवेस परिच्छा में पिछले वर्सों के प्रस्ट से जादा प्रस्ट पुछे जाते हैं तो 10 साल का पेपर भी मिल जाएगा और एक्स्टा नोट्स मिल सकते हैं वन येर वाले भी टू येर वाले भी क्योंकि एंट्रेंस जो है सेम रहेगा एक्जामनेशन उसका और यह यूपी भिहाद शतिस गर्ण जहारखन मद्द परदे सभी राज्यों के बियर प्रवेस परिच्छा के लिए सफीसे नोट्स होने वाला है नोट्स को लेन मात्र 175 में मिल ला है जैसे ही आवेदन सुरू होगा इसकी में 249 रुपीज हो जाएगी तो आफ़र का लाव उठाने के लिए नंबर में मैसेज करें तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं लगातार एक वर्सी बीट कर लोएकर अकबार में नियूज निकल के आ रही अभी मीटिंग हो रही थी करुकलम इसका तयार किया रहा था लेकिन अब दोस्तों यह लागू करने जा रहे हैं और यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले लखनों विश्विद्याले लागू करेगा इस चीज को क्योंकि पूरे देश में सबसे पहला लखनों विश्विद्याले की बात करें समय सभी सैच्षिंग संस्थानों में सत्र दुहजार चौबिस पच्चिस के लिए से एक वर्सी बीएट पाटकरम सुरू होने की उम्मीद है इस पाटकरम में चार वर्सी सनातक और प्रसनातक के डिगरी हांसिल करने वाले विद्यारती दाखला ले सकते हैं यान जिन्होंने MSC कर रहा है यानि PG कर रहा है या PG के फाइनल एर में वह लोग भी इलिजिबल है इस साल से वह लगए अडमीशन एक वर्सी में ले सकते हैं लेकिन जो चार वर्सी बीएबियसी के विकौम कर रहे हैं निव एजुकरेशन पालिसी के तहर्ट वह जो उनका चार स ये बीड़ी करेंगे अभी ठीक है उनके लिए एक वर्सी नहीं है आगे देखे नेशनल काउंसिन पर टीचर एजूकेशन एन सीटी की बात किया रही है कि और से देश भर में के उच्छ सैच्छन संस्थानों के विशेशक सिचकों की निगरानी में एक वर्स के बीड़ को प कि और एक वर्सी करना शुरू करतें कि अब यहां पर थोड़ा सा डाउट क्लिर कर देते हैं देखेंँ वह जो चार वर्सी है बीए बीए से विकॉम कररहा है चात्र जब उनका ग्रेशन हो जाएगा तो वो एक वर्सी बीड कर सकते हैं इसके साथ साथ जिनका पीजी कंप् कर सकते हैं लेकिन जो जिन लोग ने तीन वर्सी वाला बीए बीए सी वी कॉम किया है उनके लिए दो वर्सी बीएड ही है उनको दो साल का ही बीएड करना पड़ेगा तो यह चीज़ आप समझ के रखी और एंटरंस सेम होगा फॉर्म निकलेगा उसकी तैयारी करने आपको कॉलेज अलाट होगा तो उमीद करते हैं आपके लिए बहुत अच्छी ख़बर है काफी लंबे समय से आप लोग इंतियार कर रहे हैं सभी लोग तयारी में जुड़ जो हमारे चैनल को सब्सक्काइब कर लो क्योंकि हमारे चैनल पर एंटरंस रिजाम की क्लासित भ वहाँ पर भी मुझे मेसेज कर सकते हैं और पूछ सकते हैं धन्यवाद